Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी जो कि आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बाईस अंक पर टिप्पणी लिखिए, क्या पूछ रहा है, वाइस अंक क्या होते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। इंडिसेस, ठीक है, क्या होते हैं आपके इंडिसेस नंबर क्या होते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है, ठीक है, जो कि अपने आप में मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो बात करते हैं कि आपके जो वाइस अंक होते हैं या वाइस इंडिसेस होते हैं ये क्या होते हैं, ठीक है, इनके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप में भी हमने इनको पढ़ा था, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में हमने इसको पढ़ लिया है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है तो पहले यहाँ पे देख लीजिए, उसके बाद आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम बायस इंडिसेस या वाइस अंक आपके क्या होते हैं। कह रहा क्रिस्टल विज्ञान के अंतःखंड की परिमेयता के नियम के अनुसार क्रिस्टल में यदि तीनों अक्षों का चयन उपयुक्त हो, ठीक है, जो आपके तीनों अक्ष हैं एक्स अक्ष और आपका वाई अक्ष और जेड अक्ष, ठीक है, तो इन तीनों अक्षों का चयन उपयुक्त हो, ठीक है, एक निश्चित हो, तो अंतःखंड आपस में एक सरल अनुपात में होते हैं, ठीक है। तो अगर इनको काटा जाए, ठीक है, तो ये क्या होते हैं, एक सरल अनुपात में होते हैं, ये कह रहा है। और इन अंतःखंडों की लंबाई क्रिस्टल की ज्यामितीय पर निर्भर करती है। जो आपका क्रिस्टल है उसकी ज्योमेट्री क्या है उस पर डिपेंड करती है कौन, इन अंतःखंडों की लंबाई, ठीक है। कह रहा है इसलिए एक दूसरे के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो इनकी जो लंबाई है वो एक दूसरे के बराबर हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, ठीक है, अंतःखंडों की लंबाई। लेकिन कह रहा है इनका अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी सदैव स्थिर रहता है, लेकिन जो आपके अंतःखंड हैं ए बी और सी, इनका जो अनुपात है, इनका जो रेशियो प्राप्त होगा वो कैसा होगा, सदैव आपका स्थिर रहेगा। जहां ए बी व सी अंतःखंड है, ठीक है, जो ए बी आपका लिखा है ये क्या है आपके अंतःखंड है, ठीक है, क्या है आपके अंतःखंड है, ठीक ठीक है। तो तो ये क्या है आपके ए बी सी क्या है आपके, ये अंतःखंड है, ठीक है, जो आपकी एक्सिस है उनके अंतःखंड है। चलिए कह रहा है इन अंतःखंडों को बाईस अंक कहते हैं। यही जो आपके अंतःखंड होते हैं इन्हीं को क्या कहते हैं, बाईस अंक जो है कहते हैं। मान लो ए बी सी, ठीक है, ए ए अंतःखंड है, ये बी अंतःखंड है, ये क्या है सी अंतःखंड, तो ए अनुपात बी अनुपात क्या हो जाएगा सी। तो इन्हीं के अनुपातों को क्या कहते हैं, इन्हीं अंतःखंडों को हम कहते हैं बाईस अंक। क्या कहते हैं, बाईस अंक कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ए बी सी डी फलक को काटता हुआ एक्स अक्ष, ठीक है, जो आपका एक्स अक्ष है वो किसको काट रहा है, ए बी सी डी फलक को काट रहा है, ठीक है। ए बी सी डी आपका हो गया ए बी सी और डी, ठीक है, तो ये फलक बन गया आपका ए बी सी डी, जो आपका एक्स अक्ष इसको काट रहा है, ठीक है, एक्स अक्ष आपका ए बी सी डी फलक को काट रहा है, ठीक है। ऐसे अगर हम बात करें।
एम की, ठीक है। तो यहाँ पर एम लिख गया है, इसको आप जेड लिख सकते हो, इसको आप क्या लिख सकते हो, वाई, ठीक है। और तो सर ठीक है, ठीक है, ये आपका के, ये एल, ये आपका के एल एम, ठीक है। और ये जो आपकी अक्ष है इसको नाम क्या दे दिया, एक्स, ठीक है, क्या है, एक्स। तो ये ए बी सी खंड को काट रहा है, कौन काट रहा है आपका, ए बी सी डी फलक को आपका काट रहा है कौन, एक्स अक्ष, ठीक है। इसी तरह से आपका जो जेड अक्ष है ये किसको काट रहा है आपका, सी डी और एच जी, इस वाले फलक को कौन काट रहा है आपका, जेड अक्ष, ठीक है। इसी तरह से आपका एक दूसरा है ए बी एफ ई, ये जो आपका फलक है इसको कौन काट रहा है आपका, वाई अक्ष काट रहा है, ठीक है। कौन काट रहा है, वाई अक्ष जो है इसको काट रहा है, ठीक है। तो यही आपके क्या हो जाएंगे, जहां जहां ये काटेंगे वही क्या हो जाएंगे, अंतःखंड हो जाएंगे, ठीक है। और उन्हीं को हम क्या कहेंगे, बायस अंक कहेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, चलिए देखो ध्यान से, कह रहा उदाहरण के लिए चित्र में दर्शाए गए किसी घनीय क्रिस्टल को लीजिए, ठीक है। मान लो एग्जाम्पल के लिए जो आपको चित्र में दिखाया गया है वो हमने क्या ले लिया, एक घनीय क्रिस्टल ले लिया है, जिसमें इसमें तीन अक्ष क्या है, एक ओके है, दूसरा ओ एल है एंड थर्ड क्या है आपका ओ एम, ठीक है। क्या है, ओके, ओ एल और आपका एक ओ एम है, ठीक है। तो ये आपके तीन क्या है, अक्ष है, ठीक है, ये वाले। फर्स्ट क्या हो जाएगा आपका ओके, ठीक है, ओ से के तक, तो ये क्या हो जाएगा आपका ओके हो जाएगा, ठीक है। दूसरा ओ से कहाँ तक है, एल तक, तो इसको हम नाम दे देंगे ओ एल, और तीसरा ओ से आपका एम, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका ओ एम, ठीक है। तो ये क्या है आपके तीन अक्ष, ओ के, ओ एल और आपका एक क्या है ओ एम, ठीक है। अब यहाँ से आपको ध्यान ध्यान में रखना है, ठीक है, ये जो आपका घनीय क्रिस्टल है इसको आपको ध्यान में रखना है, इसी के आधार पर जो थ्योरी यहाँ पर लिखी गई है इसी के आधार पर लिखी गई है, इसको आपको ध्यान में रखना है, फिर इसको आपको पढ़ते जाना है, ठीक है, मेरे साथ साथ। तो ये आपका क्या हो गया, तीन अक्ष हो गए, ठीक है, कौन कौन से, ओ के, ओ एल और आपका ओ एम, ठीक है। अब इसके आगे कह रहा ओ एम एक दूसरे के समकोण पर इस प्रकार चुने गए हैं, ठीक है, तीनों एक दूसरे के समकोण पर हैं और इस तरह से इनको विन्यासित किया गया है कि वे एक दूसरे से एक दूसरे से क्रिस्टल के सममित केंद्र ओ पर मिलते हैं, ठीक है, जो आपका क्रिस्टल का केंद्र है उसी पर तीनों आपके मिलेंगे, ठीक है। कह रहा ओ के अक्ष फलक ए बी सी डी को एक्स अक्ष पर और ओ एल एल फलक A B E F E को वाई अक्ष पर तथा ओ एम अक्ष ओ एम फलक ए बी फलक ए डी एच ई को जेड पर काटते हैं, ठीक है। तो ये जो तीनों फलके हैं आपकी, हमने अभी देखा था कौन कहाँ पर काट रहा है, तो जो आपका ओ के अक्ष है ये फलक ए बी सी डी को एक्स पर काटेगा और जो आपका ओ एल अक्ष है, ओ एल है आपका, ये फलक ए बी एफ ई को वाई पर काटता है, ठीक है। और आपका क्या बचा, ओ एम, ये फलक ए डी एच ई को जेड पर काटता है, ठीक है। तो ये तीनों आपके कौन कौन से, ओ के, ओ एल और ओ एम, ठीक है, ये तीनों फलकों पर अलग अलग एक्स वाई जेड पर काटते हैं, ठीक है। अब कह रहा है यदि इन अक्षों को विपरीत दिशा में पीछे की ओर बढ़ाया जाए, अब इनको अगर आप कुछ इस तरह से पीछे की ओर बढ़ाओगे, ठीक है, किधर बढ़ाओगे, पीछे की ओर बढ़ाओगे, तो उपर्युक्त फलकों के ठीक सामने वाले फलकों को भी इकाई पर काटते हैं, ठीक है। तो इनके सामने जो फलक है, अगर इनको आप क्या करोगे, मान लो इनको क्या कर दिया, पीछे हटा दिया, ठीक है। तो चलिए अब आपने क्या करा, इनको पीछे हटा दिया, ठीक है, ये यहाँ पर मिल रहे हैं, तो इनको अगर आप पीछे हटाओगे, ठीक है, बैक, तो ये कहाँ जाएगा आपका, इधर चला जाएगा, ये कहाँ जाएगा आपका, इधर चला जाएगा, ये कहाँ जाएगा आपका, इधर चला जाएगा। तो अब क्या, अब ये क्या करेंगे, विपरीत फलकों को भी काटने लगेंगे, ठीक है। अभी ये जो था आपका ए, मान लो ए बी सी डी, ठीक है, क्या है आपका ए बी सी डी, ठीक है, कौन काट रहा है आपका, एक्स अक्ष, ठीक है, क्या है, एक्स अक्ष पर आपका काट रहा है, ठीक है, ए बी सी डी को। अगर इसको आप पीछे हटा दोगे, ठीक है, मान लो इसको क्या कर दिया, पीछे हटा दिया, तो ये किसको काटेगा, तो ये इस वाले अक्ष को जो है काटेगा, ठीक है। पीछे हटाने पर किसको काटेगा, जी एच ई एफ को, ठीक है, किसको काटेगा, जी एच ई एफ को ये पीछे हटाने पर काटेगा, ठीक है। तो इस तरह से तीनों को अगर आप पीछे हटा दोगे तो ये तीनों जो है अलग अलग फलकों पर, ठीक है, सामने वाले फलकों को भी इकाई पर काटते हैं। अब कह रहा है चूंकि बिंदु ओ सममित केंद्र है, बिंदु ओ क्या है आपका, सममित केंद्र है, इसलिए घनीय क्रिस्टल जो कि आपका क्या था, ओ एक्स, ओ वाई और ओ जेड, ठीक है। घनीय क्रिस्टल में हमने क्या देखा था, ओ एक्स, ओ वाई और ओ जेड, ठीक है, जो कि आपके क्या है, एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर ओ था तो ओ एक्स हो गया, ओ वाई हो गया, और क्या था आपका, ओ जेड हो गया। अंतःखंड सब बराबर होंगे, ठीक है, कैसे होंगे, जो आपका केंद्र वो कैसा है, सममित, यानी कि सभी जो एक्सिस है आपकी उनके लिए इस बराबर है। तो कह रहा है इनके सभी के जो खंड होंगे वो कैसे होंगे, आपके बराबर होंगे, ठीक है। माना कि इन सबके मान इकाई है, कैसा है, सबका मान इकाई है या यूनिट है, ठीक है, एक यूनिट मान लो, इकाई मान लो। अब चित्र से स्पष्ट है कि क्या स्पष्ट है, फलक A B C D X अक्ष को इकाई पर काटता है। जो आपका ए बी सी डी फलक है, ठीक है, क्या है आपका ए बी सी डी, आपका जो फलक है ए बी सी डी, ठीक है, क्या है ए बी सी डी फलक एक्स अक्ष को इकाई पर काटता है। किसको काटता है, मान लो ओ है तो ये आपका क्या है, एक्स अक्ष, ठीक है, जहां पर लिखा था के, ये किस पर काट रहा है आपका, इकाई पर काट रहा है, ठीक है, किस पर काट रहा है, इकाई पर। जबकि वाई अक्ष और जेड अक्ष इसी ए बी सी डी फलक को क्रमशः अनंत पर काटते हैं, ठीक है। अब जो आपका वाई अक्ष है और जेड अक्ष है, वो इसी फलक को, ठीक है, ए बी सी डी फलक को कहाँ पर काटते हैं, अंत पर काटते हैं, इनफाइनाइट पर काटते हैं, क्योंकि एक्स और जेड, वाई और जेड अक्ष इस फलक के समानांतर हैं, ठीक है। क्या है, जो आपका वाई और जेड अक्ष है वो कैसे इस फलक के आपके समानांतर हैं, ठीक है, कैसे हैं, समानांतर, तो ये कहीं पर नहीं काटेंगे, इनफाइनाइट पर काटेंगे, ठीक है। अब कह रहा संलग्न चित्र में घनीय क्रिस्टल के फलक ए बी सी डी, ठीक है, कौन सा, ए बी सी डी, ठीक है, इसका क्या है के अंतःखंड अर्थात बाईस अंक क्या होंगे, वन इनफाइनाइट इनफाइनाइट, ठीक है, क्या होंगे, one comma infinite comma infinite. क्यों, क्योंकि जो आपका ए बी सी डी आपका फलक है, क्या है, ए बी सी डी फलक है, उसको जो आपका एक्स अक्ष है वो इकाई पर काट रहा है, लेकिन जो आपका वाई और जेड अक्ष है वो इसी ए बी सी डी फलक को क्या कर रहे हैं, इनफाइनाइट पर काट रहे हैं, ठीक है, कहाँ काट रहे हैं, इनफाइनाइट पर। तो वही खंडों की लंबाई इसमें लिख देते हैं, ठीक है। तो एक्स कहाँ काट रहा है आपका, वन पे काट रहा है, और वाई आपका कहाँ काट रहा है, इनफाइनाइट पे काट रहा है, और जेड भी आपका क्या कर रहा है, इनफाइनाइट पे काट रहा है, किसको, ए बी सी डी फलक को, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे, इसके बाईस अंक हो जाएंगे, ठीक है, क्या हो जाएंगे, बाईस अंक। इसी प्रकार फलक ए बी ई एफ, ठीक है, फलक ए बी ई एफ और दूसरा क्या आपका फलक ए डी एच ई के बाईस अंक क्रमशः क्या हो जाएंगे, वह इनफाइनाइट वन और इनफाइनाइट, ठीक है। ये किसके लिए हो जाएगा आपका, इसके लिए ए बी एफ ई के लिए। और ए डी एच ई की बात करें तो इसके लिए इनफाइनाइट इनफाइनाइट वन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट इनफाइनाइट वन हो जाएगा, ठीक है। दो समांतर होंगे, एक, एक जो एक्सिस होगी वो आपकी किसी एक फलक को काट रही होगी तो उसके लिए क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा। बाकी जो दो फलकें होंगी, वो, दो एक्सिस होंगी या दो अक्षें होंगी आपकी एक्स वाई, वो क्या होंगी कि नहीं उसी फलक के समानांतर होंगी, तो वो क्या करेंगे, इनफाइनाइट पे काटेंगी, तो उनके लिए क्या हो जाएगा आपका इनफाइनाइट इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके क्या हो जाएंगे, बाईस अंक हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या पढ़ा था, बाईस अंक पर टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन जो है यहाँ पर कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video.